वेल्कम टॉ लिखना सीखेंगे 2D के अंदर स्केश सेलेक्ट किया प्रेन को सेलेक्ट किया टेक्स्ट सेलेक्ट करने से पहले यहां पर हम एक लाइन क्रियेट करेंगे वो लाइन आपकी वर्टिकली भी हो सकती है और यहां पर टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं यहां पर टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं यहां पर टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं यहां से इसको सेलेक्ट करते हैं और यहां पर आप जो भी टेक्स्ट लेखना चाहों अब यहां पर टेक्स्ट लेख सकते हैं ठीक है इसके अब हम यहाँ पर जो line create करेंगे, एक vertically line create करेंगे, ठीक है, यहाँ से हम text create करेंगे, अब हम मेरी यह है, यहाँ से हम लेखना सुरूपर पर जो भी आप line select करोगे, उसके coding आपका, उसको follow करते हुए, आपका text start हो जाएगा, चाहे आप arc भी select कर सकते हो, ठीक है, मैं यहाँ पर arc select करता हूँ, यहाँ पर मेरी arc है, अब यहाँ पर मैं text लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आपको parameters आजाते हैं, कि आपने text किस तरीके से लिखना है, ठीक है, उल्टा लिखना है, यहाँ से आप opposite कर सकते हो, and okay, reverse direction, यहाँ से आप इसकी setting कर सकते हो, text की, यहाँ पर font का size आप कम ज्यादा कर सकते हो, ठीक है, आप इसको बढ़ा कर देते हैं, control Z, ठीक है, इसे हम arc को बढ़ा कर देते हैं, and text पे select करते हैं, arc को select करते हैं, जो यहाँ आपने लिखना है, आप यहाँ से लिख सकते हो, और उसके बाद यहाँ पर, जो distance, gap दोलों के बीच में, text के ब बढ़ा सकते हो, यह text के जो size है, वो बढ़ा या कम, ज्यादा है या कम कर सकते हो, ठीक है, by default select हो यहाँ, ठीक है, यहाँ से आप इसकी position, and left to right करना चाहो, यह left to left, then यह select कर सकते हैं, center में करना चाहो, center, right side, left side, and center में, या equally, आपका जो पूरे area पे fill हो जाएगा, ठीक है, undo क करना चाहो, undo, ilk line, यहाँ से आप कर सकते हैं, यहाँ पे मेरा text complete होता है, I hope you like this tutorial, so please like, subscribe, and press the bell icon button for new video notification, thank you guys.